Hello student, class first, subject आपको computers इसमें हम जो हमारा lesson था, keyboard ये हमारा complete हो चुका है, इसे हम complete कर चुके हैं तो आज हम अपना start करेंगे question bank, page number 50 में question bank है इससे हम जो हमने 3 chapter करें हैं, इसी से related हम क्या करेंगे, questions करेंगे तो देखें, आपे page number 50 में आपका question bank है, आज हम first करेंगे इसका state true or false for the following statement आपको कुछ statement दिये हैं, आपको बताना है, true है या false, सही है या गलत तो यहाँ देखें, copy में भी आपने करना हैं, और साथ साथ आप याद भी करेंगे, learn भी करते रहेंगे Question bank, page number 50 है आपका, first question हम इसका लेते हैं, state true or false for the following statement इसमें हमें सही और गलत बताना है, हमें कुछ वाक्य मिले हैं, कुछ statement आपको दी गई हैं, हमें क्या बताना है सही और गलत में इसका answer लिखना है, जबाब देना है पहला है, computer is a manual machine, यह कहता है कि computer एक manual machine है, यानि कि जो computer है, वो इनसान, यानि कि इनसानों के दार, manual machine है, यानि कि हम लोग उसको चलाते हैं, इनसानों के दारा चलती है, manual ही काम होता है, तो यह आपका statement क्या है, wrong है यहां पर यह क्या हो जाएगा आपका, false, क्योंकि computer एक ग्या है, electronic machine है, computer किसे चलता है, electricity से, यानि कि बिजली से चलता है आपका, इसके बाद आपका second, cycle is, यानि कि जो आपकी bicycle है, आपर cycle ही था, cycle is an electronic machine, यह भी आपका क्या है, false, क्योंकि जो cycle होती है, वो आपका क्या होता, इसे हम इनसान चलाते हैं, आपके कोई बिजली से नहीं चलती है, इस नॉट अलेक्रोनिक मशीन, तो यह आपका क्या है, और जो साइकिल है, वो है आपके क्या है, आपकी मैन्वल मशीन है, थर्ड स्टेप्मेंट है आपका, Computer works faster than man Computer तेजगती से, इनसान से, यानि कि man से, human power से तेजगती से काम करता है बिल्कु सही, जो computer है, जिती ही machines आपके होती है वो हम, हमारी जो human power है, उससे जल्दी क्या करता है वो काम अपना faster, यानि कि तेजगती से अपना क्या करता है काम आप करता है तो यह क्या आपका statement true next आपका 4 keyboard is used for typing text on monitor अब keyboard जो आपका keyboard आपका क्या है main part है आपका computer का तो keyboard किसले use होता है आपका typing करने के लिए यानि कि आप alphabet type करते हैं आप numbers करते हैं आप symbol की करते हैं monitor में जब आपको लिखना होता है तो आप किसका use करते हैं keyboard तो यह statement आपका बिल्कुल क्या है correct है बिल्कुल सही है तो यह है आपका question bank आज में 4 इसकी true force लिए है यह आप इसको learn करेंगे पढ़ेंगे इसको 3 chapter आपके complete हो चुके हैं इसे भी आपने क्या करना है revise करना है अपना chapter पढ़ेंगे इस 3 chapters आपके complete हो चुके हैं तो आप इसको पढ़ेंगे और यह साथ साथ में अपना question bank है आपका यह आज start हो गया आपका यह भी आपने learn करना है और जितनी भी activities अपकी chapters की करवा चुके हैं वो आप क्या करेंगे उनको learn करेंगे chapters भी अपना क्या करेंगे आप पढ़ेंगे so thank you class